Hi everyone, let us solve this problem. सबसे पहले इसके स्टेटमेंट को एक बार रीड किया जाए। Water drops are falling down at regular time intervals from ceiling. छत से रेगुलर टाइम पे पानी का ड्रॉप्स टपक रहा है, गिर रहा है। रेगुलर टाइम इंटरवल मतलब हो गया कि फिक्स टाइम पर। फॉर एग्जांपल, अगर ये रेगुलर टाइम इंटरवल वन सेकेंड है तो इसका मतलब ये है कि after every one second a drop will fall from the ceiling, not more than one second, not less than one second. एकदम फिक्स टाइम के बाद पानी का ड्रॉप गिरेगा। Such that when first drop is about to hit the ground, the nth drop is starting from the ceiling as soon. बोला यह जा रहा है कि जब फर्स्ट ड्रॉप ग्राउंड को हिट करने वाला होता है तो उस समय nth drop गिरता है। कहने का मतलब कि फर्स्ट ड्रॉप का जर्नी जब कंप्लीट होने वाला होता है, ग्राउंड पे आने वाला होता है, तो उस समय nth drop का मोशन स्टार्ट होता है, सीलिंग से वो जस्ट स्टार्ट करता है, टपकता है। If h1 is vertical distance between the ceiling and the ground, then the distance of rth drop from the ceiling is given by. आपको दिया गया है कि सीलिंग और ग्राउंड के बीच में जो डिस्टेंस है वो है h1, तो फिर आपको निकालना है एक rth drop है, किसी एक ड्रॉप को बोल दिया गया है rth drop, वो उसका पोजीशन भी यहाँ पर शो किया गया है। आपको बताना है कि इसका डिस्टेंस, इसका डिस्टेंस सीलिंग से कितना होगा, यही आपको क्वेश्चन में निकालना है। देखिए आपके पास चार ऑप्शंस दिए गए हैं, कुछ इस तरह से है। तो आइए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले ना आप उस रेगुलर टाइम इंटरवल को कुछ एज्यूम कर लो, कुछ भी वन सेकेंड टी टाइम। तो मैं ना यहाँ पर इसको टी टाइम एज्यूम करता हूँ, उस रेगुलर टाइम इंटरवल को यहाँ पर टी टाइम मैं मानता हूँ। रेगुलर टाइम इंटरवल इसको मैं टी बोल देता हूँ। अब क्या करो आप कि यहाँ पर एक साइड ड्रॉप्स की काउंटिंग करो और दूसरे साइड में कितने टाइम पर वो ड्रॉप डिटैच हुआ है। एक साइड ड्रॉप की नंबरिंग कर दो और दूसरे साइड, दूसरे साइड आप करो डिटैच टाइम लिखो।
वो ड्रॉप सीलिंग से कितने टाइम पर डिटैच हुआ है वो करो। यहाँ पर हम रेफरेंस टाइम मानेंगे जब फर्स्ट ड्रॉप का मोशन स्टार्ट होता है। जब फर्स्ट ड्रॉप गिरता है ना, उसी टाइम को हम रेफरेंस टाइम मानेंगे। तो कहने का मतलब फर्स्ट ड्रॉप की बात करो तो ये कितने टाइम पर डिटैच हुआ है, इसको तो तुमने रेफरेंस टाइम लिया है, तो ये टी इक्वल्स टू ज़ीरो। इसके बाद सेकेंड ड्रॉप, आफ्टर इस this regular time interval t, second drop will fall, तो वो टाइम कितना हो जाएगा टी, टी टाइम पर सेकेंड ड्रॉप फॉल होगा। और इसके बाद और टी टाइम के बाद एक और ड्रॉप फॉल होगा और उसको नाम दोगे आप थर्ड। तो थर्ड ड्रॉप कितने टाइम पर होगा, ये सेकंड टी पर हुआ है तो थर्ड ड्रॉप होगा टी टाइम बाद, मतलब two T, T plus T two T. इसके बाद इसी तरह से आगे भी होता जाएगा। फोर्थ ड्रॉप के बारे में बताओगे क्या, फोर्थ ड्रॉप हुआ है थ्री टी टाइम पर ड्रॉप होगा। तो यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करो कि ये जो है this is, ये थ्री है तो ये थ्री माइनस वन, ये टू है तो यहाँ पर क्या आ रहा है टाइम के केस में टू माइनस वन आ रहा है। तो उसी तरह से तुम बताओगे एनथ ड्रॉप के लिए टाइम कितने टाइम पर वो फॉल हुआ होगा, N minus one into T time पर फॉल होगा। उसी तरह से R th drop, R th drop will fall at R minus one into T. आप देख लो कहीं पर भी ये टू कहाँ से आया, थ्री माइनस वन, एक कम है यहाँ पर टाइम के केस में जो ये जो नंबर आता है this is one है ना, कम है, एक से कम होता है। जैसे थर्ड है तो थर्ड के लिए यहाँ थ्री माइनस वन। तो आपने देखो अलग अलग ड्रॉप्स कितने टाइम पर गिर रहा है, आपने ये काउंट कर लिया, निकाल लिया। इसके बाद आप क्वेश्चन को बहुत आसानी से डील कर सकते हो इस क्वेश्चन को। तो आइए अब हम बात करते हैं कि फर्स्ट ड्रॉप ने एच वन डिस्टेंस कवर करने में कितना टाइम लगाया। तो देखो फर्स्ट ड्रॉप का जर्नी कितने टाइम पर स्टार्ट हुआ था, रेफरेंस टाइम लिया था फर्स्ट ड्रॉप का जर्नी यहाँ से स्टार्ट हुआ था, और कितने टाइम तक फर्स्ट ड्रॉप मूव किया, फ्री फॉल मोशन में रहा है। तो फर्स्ट ड्रॉप जब नाइन्थ ड्रॉप गिरा है, स्टार्ट किया मोशन का, नाइन्थ ड्रॉप कितने टाइम पर स्टार्ट किया, यहाँ से, इतने टाइम तक फर्स्ट ड्रॉप मोशन में रहा है। तो यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना हो जाएगा, इन दोनों का डिफरेंस, तो ये n minus one into T ही हो जाएगा। तो आपने निकाल लिया कि फर्स्ट ड्रॉप का टोटल जर्नी। अब third equation of, sorry second equation of motion लगा लो, S equals to U T plus half A T square. तो टोटल डिस्टेंस कितना है, एच वन।
is equal to U T U कितना लोगे? ज़ीरो तो फ़र्स्ट टर्म तो यहाँ ज़ीरो हो जाएगा प्लस हाफ़ ए जी और टोटल टाइम कितना लोगे? एन माइनस वन टी का square N minus one T का स्क्वायर करोगे तो ये आ जाएगा। यहाँ से टी स्क्वायर निकाल लो। टी स्क्वायर यहाँ से निकल जाएगा is two H one by G into N minus one का होल स्क्वायर। इसको बोल दो इक्वेशन वन, आप बोल सकते हो। यहाँ से आपने टी स्क्वायर निकाल लिया। क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि आर एथ ड्रॉप कितना डिस्टेंस कवर करेगा। आर एथ ड्रॉप का स्टार्ट कब हुआ, जर्नी कितने टाइम पर स्टार्ट हुआ? आर एथ ड्रॉप का जर्नी स्टार्ट हुआ है R minus one into T पे, आर एथ ड्रॉप। और कितने टाइम तक पूछा है आपको? टाइम तो अगेन वही पूछा है कि जब एन एथ ड्रॉप का मोशन स्टार्ट हुआ, एन एथ ड्रॉप जब फॉल हुआ तब तक। तो यहाँ से यहाँ तक कट, इन दोनों के बीच में जो टाइम हुआ है, टाइम गैप है, इतने टाइम तक आर एथ ड्रॉप ट्रेवल किया है। तो इन दोनों के बीच में टाइम का डिफरेंस कितना हो जाएगा, इन दोनों को आप सब्ट्रैक्ट कर लीजिए तो यहाँ से आपको मिल जाएगा delta T is rth drop का फ्री फॉल टाइम निकालना हो। यहाँ से शुरू हुआ है इतने टाइम पर, आर माइनस वन टी पर शुरू हुआ है जर्नी, और कहाँ तक चला है, कितने टाइम तक, एन माइनस वन टी तक। तो इन दोनों को आप सब्ट्रैक्ट कर लो तो ये आ जाएगा N minus R into T. इतने टाइम तक आर एथ ड्रॉप का मोशन हुआ है, फ्री फॉल हुआ है। बस आर एथ ड्रॉप का डिस्टेंस निकाल लो। तो डिस्टेंस जो होगा, जैसे मान लीजिए एच बोल देते हैं आर एथ ड्रॉप का डिस्टेंस, इसको हम यहाँ पर एच बोल देते हैं। तो एच इक्वल्स टू कितना होगा, equation of motion, second equation of motion, U की वैल्यू जीरो, तो आ जाएगा half A T square. T square यहाँ से टी स्क्वायर के लिए डेल्टा टी का स्क्वायर आएगा, इसका स्क्वायर आएगा एन माइनस आर, ये टोटल टाइम ऑफ ट्रेवल है ना, तो इसका स्क्वायर आएगा R square into T square. अब टी स्क्वायर यहाँ से इसमें पुट कर दो तो हो जाएगा answer, this will be half G N minus R का होल स्क्वायर, टी स्क्वायर के जगह यहाँ रख दो two H one by G into N minus one का whole square. Two two cancel हो गया, जी जी कैंसिल हो गया, answer is N minus R का whole square upon N minus one का whole square into H one. देख लो ये वाला ऑप्शन सही है, second option will be the correct option.